आरेसिस कार्यकरताओं के खिलाब विवादित टिपनी करने के आरोप में आसाम के एक कोट्स ने कॉंग्रेस पाध्यक्स राहुल गांधी के खिलाब समझ जारी किया है असम के कामरूम पेच्चु पॉलिटिन कोट्स ने राखुल गांधी को समझ जारी करते हुए उन्हें 29 स्टमबर तक कोट्स में पेश होने के आदेश दिये हैं राखुल ने आरेसिस कारिकरतां के खिलाव विवादत टिपनी किया था जिसके बाद उनके खिलाव मानहानी का मुकदमा दज़ करा आगया था उसी मामले में राखुल की मुश्किले बड़ती नजर आ रही हैं दरसल राफुल गांधी ने पिछले साल दिचमबर महीने में अस्वं के बरपेटा में कारिक्रम को सम्भोध करने पहुंचे थे इसी दौरान उन्होंने आरोप लगाया था कि RSS कारिकरता हैं उन्हें कारिक्रम स्थल पर आने के लिए रोखने की कोशिश करते हैं उनके इस बयान का पूरे देश में विरोध हुआ था कुवेट की सरक्षा एजंसियों ने चेरल फंडिंग और रिक्रूट्मेंट करने वाले IS-IS के आतंकी अब्दुल्ला हादी अब्दुलल इन जी को गिरफतार कर लिया है उसी गिरफतारी हिंदुस्तानी एजंसियों की जानकारी के अधार पर की गई है दरसल भारत ने IS-IS के हिंदुस्तानी मॉडियूल से संबंधित एहम जानकारी कोवेट समेथ कई देशों के साथ सांचा की थी उसी जानकारी के अधार में विदेश में ये पहली गृफटारी कोई है आतंकी अब्दॉल्ला के पकड़ जाने के बाद फुवेत ने उसे सम्मन भी जानकारी की हिंदुस्तान के साथ शेयती है सूत्रों के मताबिक आरूप है कि खुवेट में पकड़े गया अतंकी अब्दुल्ला ने ही अरिब मजिद समेट तीन साथियों को स्थाजार यूएस डॉलर की मदद की थी दरसल सीधिया जाने के रास्ते में अरिब और उसके साथियों के पैसे एराफ में खतम हो गए थे जिसकी सूच ना मिलने के बाद खुवेट की सुरक्षा एजंसियों ने ये कारवाई थी बीजेबी से निश्कासित नेता दयाशंकर सिंग खोकोट से बड़ी रहत मिली है उन्होंने एजी जे चार कोट से पचास पचास हजार के मुचल के पर जमानत दे दी गई है बतादे की मायवती के लिए अब शब्द कहने वाले जैशंकर सिंग के खिलाफ एफ आई यार दर्ज परवाई गई थी कई दिन परार रहने के बाद उन्हें बिहार के बक्षर से गिरफतार किया गया था उनके खिलाफ लखनों के हजरत घंज ठाने में दर्ज एफ आई यार को मौस थरांत रिट्स कर दिया गया था डियाई जी ने बताया था कि घटना स्थल मौँ होने के कारण ऐसा किया गया है पुलिस ने दैशरंकर को CJM कोट में पेश किया जहां अंतरिम जमानत रद करने के लिए नैले ने उसे जेल भेज दिया था दैशरंकर ने ADJ4 कोट में जमानत के लिए अर्जी दी थी जिसके बाद कोट में सनवाई करते हुए ये जमानत दे दी है पुरुचेरी के CM वी नरायन स्वामी ने कहा कि उनके मंस्री मंदल और उपराजयपाल किरन वेदी के बीच कोई मतभेद नहीं है उपराजयपाल और मंस्री मंदल समिधान के तहट उन्हें निधारत की गाई शक्तियों के अंदर काम कर रहे हैं इसलिए मतभेद की कोई गुंजवाईश नहीं है समधाताओं को संबोड़ुट करते हुए CM ने कहा कि राश्ट्र राजधानी शेत्र दिल्ली और केंदरी शासित प्रदेश पुजुचेरी का प्रशासन चलाने के समिधाने के प्रावधानों में बहुत अंतर है उन्होंने कहा कि पुजुचेरी के सम्मंद में समिधान में हमारे अलग प्रावधान है और केंदरी शासित प्रदेश अधिनियम 1963 के तहद बनाए गए नियम की अलग है इसलिए किसी को ये नहीं कहना चाहिए कि दिल्ली और कुजुचेरी दोनों के इंगरे सासित प्रदेशों की स्थिती सम्मान है दिल्ली की एक अदालत में चेक बाउंस मामने में शराव वेपारी विजय मालिया के खिलाव गया जमान की उपरन जारी किया है कोट्स में सर्फार से कहा है कि वो मालिया की भारत वापसी के लिए दवाव बनाए दिल्ली की पत्याला हाउस कोट्स में मालिया को चाह नविंबर को अदालत में पेश होने का परमान की सुनाया है अदालत में विदेश मंत्राले से कहा है कि वो लंदन में रह रहे मालिया को वारिन देज़े अदालत में कहा कि बार बार परमान सनाय जाने के बावजूद मालिया कोट में हाजिन नहीं हो रहे है उनकी पेशी के लिए कड़े कदम उठाय जाने की जरूरत है वही मालिया के वकील ने ओर्ट को बताया कि उनके मुवक्किल देश लौचने की हालत में नहीं है उनका पास्पोर्ट जब्द कर लिया गया है दिल्ली में आमादी पार्टी के 20 वधायकों ने दिल्ली वधान सभा स्पीकर को चिप्षी लिखकर उनसे सुरक्षा मांगी है वधायकों ने कहा है जिस तरह का दिल्ली का माहौल है उसे देखके हुए उनिक खत्रा है इसलिए उन्होंने गिल्णी विधानसभा तुष्थी कर राम लिवास गोयल से मदद मांगी है विधायकों ने कहा है उनके कारले में फीजीटनी कैमरे लगाए जाए जिसे कारले में होने वाली तताफिनी वीओ को कैमरे में केर पिया जा सके लगातार शुकायतों के आ रहे मामलों से विधायक जबात को लेकर चिंटित है कि तमाम लोग उनसे मिल्य आते हैं कोई कुछ आरोप लगा सकता है जिसको लेकर विधान सवा सक्षिवाले कम घीता से विचाता रहा है जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्य मंत्री उमर अब्दल्ला ने घाती में हालात पार तधान मंधी नवींद्र मोधी की चुक्ति को लेकर सवाल उठाया है और उसे दिल तोडने वाली और चिंटा जनक करा दिया है उमर ने कल देजा अप्षिटर पर लिखा दिल तोडने वाली और चिंटा जनक केंद्र यहां संकत को लेकर कब जावेगा वो कल हिंसर प्रलर्शनों के बाद सुरक्षा बलो की कारवाई में तीन लोगों के मारे जाने पार पतिक्रिया दे रहे थे विपक्षी नाशनी कॉंट्रेंस के कारिकारी अध्यक्ष ने कल घाती में सुधार संबंद केंद्र केंद्र के दावे को लेकर मिशान असाधा था उमन ने लिखा एक और जुर्भागे पून मौत आज अंगिनित लोग भायल हों और केंद्र मानुमिया उचित्तम नेयालय को बताता है कि चीज़े सुधर रही कैं सुप्रीम कोट राश्चे राजधानी को राज्य घोशित करने की मांग से जुड़े दिल्ली सरकार के दीवानी मुकदमे और उपराजय पाल को दिल्ली का प्रशास्टिनिक प्रमुक्त हैराने वाले हाई कोट के फैसले के खिलाख आप सरकार की अपील की एक साथ संभाई करेगा अर्विंद के जुरिवाल सरकार ने शीष नयाले को सूचित किया कि वे उच नयाले के गुरुवार के निन्ने के खिलाख जब भी एक याशिका दायर करेगी जिसके बाद सुप्रीम कोट की पीछ ने मामले को 29 अगस्त के लिए स्थगित कर दिया आप सरकार का शिफसेना ने माहर्ट राज़्दी को लेकर महराश्ट्य के मुप्कुमंती देविद्य सज्जनविस को आड़े हातों लेते हुए कहा कि उन्हें दुरगटना स्थलों के हवाई दोरों को रोखना चाहिए और उसने पालक मंत्रियों को राज्जिर के भीतर दिमान से उड जान भनने से रोखने की मांगी ताकि मंत्री महराश्ट्य की सड़कों एवं पूलों की हालत समझ सके शिफसेना ने ये भी कहा कि सरकार का महतवकांशी लेकिन महराश्ट्य कारिकरम अच्छी गुलवत्ता वाली सड़कों एवं पूलों के निर्मान के साथ शुरू होना च इस पैसले पर गंभीर विचार के जाने की आवश्यक्ता है। इस पैसले पर गंभीर विचार के जाने की आवश्यक्ता है। इस पैसले पर गंभीर विचार के जाने की आवश्यक्ता है। इससे पहले शहिगल ने उप राजिपाल जजीद जंक को पत्र लिखकर आरोप लगाया था। कि मालिवाल ने एक नीजी क्लब को कारण बताओ नोट ज़ारिकार पाद का दोरोपे उखिया। जैपुल कॉंगिलेस ने राजिस्थान में गायों के मरने और खराब स्थिती के लिए बीजेपी सरकार को जमदात कराया है। जिला कमिटी ने गायों की रक्षा के लिए सन्वार को पहले एक महा आर्थी और इसके बाद वो रक्षा पद्यात्रा आयोजित किया है। इसका नितितवर जिला अध्याक्स प्रताब सिंग हच्रियावास नगे तपाउ करेंगे। बताद चले की हिंगो निया, गोजाती अपश्रू, पुनवास, गेंडर में बीते कुस दिनों में कई गायों की मात हो चुटी है। इससे देखते हुए जिला कमिटी ने बिमार गायों के वचाप के लिए भ्यान चलाने की नाम की है। जैपूर कांग्रिस अध्यक्षपताब सिंग, हच्रिया वास ने कहा कि हिंगो निया, गोशाला में हर देखते करो गायों की मात हो रही है। जिसे कांग्रिस आहट है और इसके विरोध में गोरक्षा यात्रा निकाली जाएंगी है। जेडियो नेता शुरद यादव ने देश में बेरोजगारी बढ़ने की तुलना कावड़ियों की भीड से करके विवात खड़ा कर लिया है। दरसल्कानपूर में जेडियो की रैली के लिए पहुंचे शरद यादव ने कहा कि देश में बेरोज़दारी बड़ी है जिसका उधारन कावडियों की बड़ती भीर से साफसाब देखा जा सकता है शरद यादव ने ये बयान घातंपूर में जेडियो की जन सभा से पहले सरकित हाउस में दिया शरद ने कहा कि कावडियों की भीर देखकर अंदाज़ा लगा जा सकता है कि देश में कितनी बेरोज़दारी है इनके पास साम होता तो ये सड़को पन नहीं दिखते उत्रदेश में चनावी गठवंदन पर सरद ने कहा कि उनकी समाजवादी पाटी या किसी और पाटी किसी के साथ गठवंदन नहीं करेगी सपा को बिहार में फरक्ष चुके हैं इसलिए किसी सूरत में उसके साथ गठवंदन नहीं होगा अभी अभी ये जो ये जो कोई तिवार होता है इसमें ये कावरिये बड़े पेमाने में निकलते हैं सावन वाला याने हालाद जो है वो सडकों जो है वो सावन के तिवार में ये पानी ढालने वाले हैं सबसे बड़ा नजारा बेकारी बेरोज़ारी का वहाँ देख सकते हैं बड़ी भीड बढ़ रही है कामरी है वो इतनी बड़ी भीड है होती है यह दिमोलोगों काम होता था वैश्नो देवी मंदर के पास लैंसलाइड के दौरान चटान गिनने से चार लोगों की मौत हो गई वही साथ लोग जखनी हुए है मरने वालों में एक बच्चा और एक महिला सामिल है फुलिस ने बताया कि यह भटना अद्ध कुमारी मंदर के पास हुई जिसमें एक शक्स की मौत मौके पर की मौत हो गई है वही जाज़तर सध्धालू को सिर में चूते आई है जिस ज़दा हम ये लैंसलाइड हुआ है वहां से वैश्नो देवी मंदर करीब ठेक नमी के दूर है घायलो को कट्राव के कम्यूनिटी हेल्स सेंटर में एद्मित कराया गया है आपको बताते हैं कि घटना उस वक्त पुई जब सधालू मारेश्नों के दर्सन के लिए बुपा की और बढ़ रहे थे अमेरिका में प्रेजिदेंशिल इलेक्शन के लिए कैम्पेइनिंग का दौर जारी है डेमोकर्टिक पार्टिक इनहरी ट्रेंटन और उनके ओपोनेंट्स रिपब्लिकिन जॉनल्ड ट्रम्प वोर्टर्स को लुभानी की कोई कसर बाकी नहीं स्कोर रहे कैम्पेइनिंग के इसी दौर में एक स्पीज के दौरान हिलेरी क्लिंटन अपने अपोनेंट्स दौनल्ड ट्रम्प को हस्बेंट बता बैठी आला की वो हस्बेंट्स रफद में को लपाई और खुद को फॉर्ण संभालते हुए कहा मेरे अपोनेंट्स इसी बारे में बात करें हैं इसके बाद उन्होंने काफी संभल कर आगे की बात कहीं उन्होंने अपनी और स्वंप की कॉलिसीज ने अंतर को लेता रिपोर्ट्स को जानकारी दे बता दे की हिलैरी के पती का नाम बिल क्लिंटन है बिल खुद दो बार यूएस प्रेजिडेंट्स रह चुके है